स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे और मैं प्रीतम आप लोगों के लिए नए नए इन्फॉर्मेशन लेकर आता हूं और आज आज आप लोगों के सामने एक बहुत ही नया इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं। बने रहिए हमारे साथ और जानेंगे सब कुछ क्या है इस वीडियो में नया। तो जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा ताउते साइक्लोनिक स्टॉर्म के बारे में, यानी कि चक्रवाती तूफान के बारे में। तो आ गया है एक नया चक्रवाती तूफान यास। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं सब कुछ कि ये है क्या और इसके बारे में केंद्र सरकार ने क्या-क्या गाइडलाइंस जारी किया है, चक्रवाती तूफान होता क्या है, ये कैसे बनते हैं, हर कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो दोस्तों ये देखिए साइक्लोनिक cyclone yasa. तो जो cyclone yasa है इसका नाम जो दिया है, इसका नाम अरब ओमान ने दिया है। cyclone yasa का नाम किसने दिया है? ओमान ने दिया है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने प्रेडिक्ट किया है कि ये जो यास है, यास है ये ईस्टर्न कोस्ट, यानी कि यहाँ दिख रहा होगा कि ये जो ईस्टर्न कोस्ट मतलब पूर्वी तट के इलाके जो है, यहाँ 26 से 27 मई के बीच में, मतलब ये क्या करने वाला है, विध्वंस मचाने वाला है ईस्टर्न कोस्ट वाले रीजन में, उड़ीसा और बंगाल वाले रीजन में। तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने ये प्रेडिक्शन किया है और गाइडलाइन केंद्र सरकार ने कुछ जारी किया है। तो जो दोस्तों यहाँ दिख रहा है कि एक लो प्रेशर एरिया जो बन रहा है कहाँ पर, तो अंडमान, अंडमान सागर में, अंडमान उप, अंड, नॉर्थ अंडमान सी में और ईस्ट सेंट्रल बंगा, बंगाल की खाड़ी में एक लो प्रेशर एरिया बन रहा है। 22 मई को, मतलब यानी कि कल वो बनने जा बन रहा है और 24 मई तक वो क्या होगा, एक साइक्लोनिक स्टॉर्म का रूप ले लेगा। फिर वो आगे बढ़ेगा और 26-27 मई तक कहाँ पहुंच जाएगा, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल वाले रीजन में पहुंच जाएगा दोस्तों, और ये विध्वंस मचाने वाला है। तो जैसा कि हम लोग यास के बारे में जाने कि ये 26 और 27 मई को उड़ीसा और वेस्ट बंगाल वाले रीजन में पहुंच जाएगा और ये बहुत ही विध्वंसक है। याद होगा आप लोगों को कि पिछले साल मई के महीने में ही 2020 में एक तूफान आया था अम्फान, जो कि बहुत ही ज़्यादा विध्वंस मचाया था वही उड़ीसा और बंगाल वाले रीजन में। तो उसी तरह का ये इसका सिवियरिटी माना जाता है कि ये भी बहुत ही ज़्यादा विध्वंसक तूफान है यास। और इसका नामकरण किसने दिया, नामकरण किसने किया है, तो ओमान ने, ओमान ने इसका नामकरण किया है। तो अगर आप लोगों को जानना है कि ये जो साइक्लोन्स होता है इसका नाम कौन रखता है, इसके नाम कैसे रखे जाते हैं, तो आप लोग कमेंट करेंगे, हम इसके बारे में एक वीडियो बना देंगे। तो चलते हैं इसके बारे में और कुछ जानने के लिए कि जो उड़ीसा गवर्नमेंट है दोस्तों, उड़ीसा गवर्नमेंट ने बारह डिस्ट्रिक्ट्स में, बारह डिस्ट्रिक्ट में ये जो साइक्लोनिक स्टॉर्म है, आप यहाँ देख रहे होंगे जो ये जो साइक्लोन्स है इसके लिए क्या किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने एक अलर्ट जारी किया है कि वहां पर क्या करना है कि रखरखाव को दुरुस्त रखना है और ध्यान रखना है। तो जो केंद्र सरकार है दोस्तों, केंद्र सरकार है उसने सारे राज्यों को, यानी कि पश्चिम बंगाल और यहाँ के पूर्वी तटीय वाले राज्यों पश्चिम बंगाल और उड़ीसा को के को लेकर कुछ गाइडलाइन जारी किया है। इसमें राज्य सरकार को तैयार रहने के लिए कहा गया है और ज़रूरी चीज़ों का पहले से ही इंतजाम करने के लिए कह दिया गया। यानी कि ये बहुत ही विध्वंसक तूफान यास चक्रवाती तूफान आने वाला है, उसी को लेकर। तो इसमें खास तौर पर पूर्वी तटीय इलाकों में स्वास्थ्य सुविधाओं को दुरुस्त करने को कहा गया है। आपको बता दें कि मौसम विभाग यानी कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के मुताबिक चक्रवाती तूफान यास 26 मई के आसपास 26 मई के आसपास तटीय इलाकों से टकरा सकता है, उड़ीसा और बंगाल के तटीय इलाकों से टकरा सकता है। दोस्तों, अभी सरकार जो है कोविड महामारी के कारण कई राज्यों में जो सार्वजनिक स्वास्थ्य है तो उसकी वो जो वैसे ही बहुत सारा चुनौती राज्य सर, केंद्र सरकार के सामने बना हुआ है। तो ऐसे में राहत शिविर, आंधी, बारिश, पानी, हवा से जो बीमारियां उत्पन्न हो सकती है उसको देखते हुए जो केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव है दोस्तों, केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव उसका नाम है राजेश भूषण जी ने आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु और बंगाल के स्वास्थ्य सचिवों को पत्र लिखकर इस चक्रवाती तूफान यास के बारे में यास के बारे में आगाह किया है कि आप लोगों को क्या करना है, पहले से ही इसके इंतजाम कर लेने हैं ताकि उस जो भी विध्वंस होने वाला है, जो विध्वंस हो सकती है, उसके लिए हम पहले से ही प्रिपेयर रहे दोस्तों। तो ये चक्रवाती तूफान होता क्या है इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये आप लोगों को दिख रहा होगा कि एक बहुत ही तेज रोटेशन हो रहा है, एक ओशियन में बहुत तेज रोटेशन हो रहा है। तो साइक्लोन्स मतलब होता है साइक्लिक रोटेशन ऑफ एयर, हवाओं का साइक्लिक मतलब साइक्लिक मूवमेंट में साइक, साइकिल के रोटेशन में हवाओं का घूमना ही क्या होता है, साइक्लोन्स कहलाता है दोस्तों। साइक्लिक फंक्शन में हवाओं का घूमना ही क्या कहलाता है, साइक्लोन कहलाता है। ये देखिए कुछ साइक्लोन के पिक्स हैं, इस तरह से ये बहुत तेज क्या होता है, ये एक तूफान लेकर उठता है और ये जब ओशियन से लैंड की ओर आता है तो इसका तीव्रता क्या होता है, धीरे-धीरे घटते जाता है, लेकिन तब तक क्या होता है कि बहुत सारा तबाही मचा चुका होता है दोस्तों। हम लोगों ने पहले भी बहुत सारे साइक्लोन्स देखे हैं जो कि बहुत डैमेज कर चुके हैं, बहुत तबाही मचा चुके हैं दोस्तों। तो चलिए देखते हैं कि साइक्लोन्स क्या होता है। ये देखिए, ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है, ये, ये जो यास है, ये भी एक तरह से ट्रॉपिकल साइक्लोन ही है, यानी कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में उठने वाला क्या है, एक तूफान है दोस्तों, जो चक्रवाती तूफान है। तो ये ट्रॉपिकल क्या है, ट्रॉपिकल साइक्लोन, ट्रॉपिकल साइक्लोन यानी कि उष्णकटिबंध या उष्णकटिबंध वाले क्षेत्र में उठने वाला तूफान। ये क्षेत्र, ये क्षेत्र जो है, ये जो क्षेत्र है इसे कहा जाता है ट्रॉपिकल रेंज, ट्रॉपिकल जोन। और इसमें क्या होता है, साल भर, साल भर मतलब पूरे साल सूर्य का रोशनी, इस तरह से देखिए सनलाइट पूरे साल इसमें बराबर मात्रा में पड़ते रहता है दोस्तों, पड़ते रहता है। तो जिसके कारण कि ये बहुत गर्म रीजन है, बहुत ही ज़्यादा गर्म रीजन है। अब इस रीजन में अगर कोई ओशियन होगा तो क्या होगा, ये गर्म होगा तो ये ओशियन का ओशियन का वाटर का जो ऊपर वाला लेयर होगा वो क्या होगा, गर्म हो जाएगा। और गर्म हो जाएगा तो ये ऊपर की ओर उठ जाएगा। ऊपर के यहाँ के जो वाटर ड्रॉपलेट्स होंगे ये ऊपर की ओर उठ जाएंगे दोस्तों। वाटर गर्म होकर ये ऊपर की ओर उठ जाएंगे, तो ऊपर की ओर उठ जाएंगे और यहाँ पर क्या होगा, छूट जाएगा कम हवा वाला क्षेत्र। तो यहाँ पर एक लो प्रेशर वाला एरिया बन जाता है। जैसा कि हम पहले ही वीडियो में बता चुके थे कि एक लो प्रेशर वाला एरिया अंडमान सागर और जो सेंट्रल बंगाल की खाड़ी में है बन रहा है, जो कि 22 मई को बनेगा और 24 मई तक एक साइक्लोन का रूप ले लेगा। तो ये साइक्लोन किस तरह ये रोटेशन में घूमता है और ये रूप ले लेता है किस तरह से, ये देख रहे हैं। तो ये क्या होगा, यहाँ लो प्रेशर वाला एरिया बन जाएगा। तो हम लोग जैसा कि जानते हैं ये लो प्रेशर का रीजन बन जाएगा। और हम लोग जानते हैं कि जो एयर होता है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर मूव करता है, जो विंड्स होता है। तो यहाँ जैसे ही लो प्रेशर वाला एरिया बन जाएगा दोस्तों, तो क्या होगा, जो हाई प्रेशर से जो एयर होगा इसके ओर दौड़ेगा, इसकी ओर आएगा। तो जैसे ही इसको ओर आएगा तो यहाँ पर क्या होगा, जो जो ये मॉइस्ट लेकर आएगा, फिर क्या होगा, यहाँ पर गर्म होगा, ये जो सनलाइट के कारण फिर से ये मॉइस्ट गर्म होगा और ऊपर की ओर उठेगा, लो प्रेशर वाला रीजन फिर बनेगा। और ये क्या होगा, इस तरह से यहाँ पर जो एयर का मूवमेंट है, एयर का मूवमेंट शुरू हो जाएगा। और ये क्या होगा, एक साइक्लोनिक रोटेशन में ये घूमने लगेगा बहुत तेज। ये क्या होगा, बहुत तेज, मतलब इसकी रफ्तार मानो कि 185 से kilometre per hour, 160 kilometre per hour के रेंज में भी हो सकता है। और ये बहुत ही तूफान विध्वंस मचाता है दोस्तों। तो चलते हैं, ये देखिए इस तरह से यहाँ पर क्या होता है। अच्छा, ये जो ये जो है कि एयर हाई प्रेशर से लेकर लो प्रेशर की ओर इस तरह से आ रहा है, तो ये स्ट्रेट वार्ड आ रहा है, तो कैसे ये साइक्लोनिक फॉर्म में किस तरह से घूमता है। तो दोस्तों जो ये अर्थ होता है ये क्या होता है, ये अर्थ जो होता है ये रोटेट करता है। और जो ये वाला रीजन है, ये वाला रीजन जो है ये क्या है, ट्रॉपिकल रीजन है, जो साल भर इस पर एयर क्या होता है, सनलाइट चल पड़ते रहता है, जिस कारण से कि यहाँ बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, गर्म हो जाता है, लो प्रेशर एरिया बन जाता है। और ऊपर वाला रीजन हाई प्रेशर वाला होता है और ऊपर से क्या होता है, एयर ऊपर और नीचे से एयर इसकी ओर आने लगता है। और जब एयर आएगा और क्या होता है कि अर्थ मूव करता है, जिस कारण से कि ये क्या होता है, घूमने लगता है और घूमते घूमते साइक्लोन का रूप ले लेता है। और बहुत ही तेजी से हवा जो यहाँ से उठती है मॉइस्ट को लेकर, जो एयर का मॉइस्ट जो लेकर उठता है वो क्या होता है, लेकर उठता है और ये बहुत तबाही मचाता है दोस्तों। और ये क्या होता है, जो लैंड की ओर आता है, ठीक है, ये जो लैंड की ओर जब साइक्लोनिक एयर जो लैंड की ओर आता है मॉइस्ट लेकर, तो क्या होता है, इसकी तीव्रता घटने लगती है। लेकिन हम बता चुके हैं कि तब तक में ये बहुत डैमेजेज कर चुका होता है दोस्तों। और जो ये साइक्लोन है, इसका जो ये जो ये दिख रहा है, ये जो साइक्लोन का डायमीटर होता है जो कितना हो सकता है, ये साइक्लोन का डायमीटर 200 से लेकर ढाई सौ ढाई सौ किलोमीटर तक हो सकता है। मतलब इतने बड़े बड़े साइक्लोन क्या होते हैं, ओशियन में उठते हैं, ये समुद्र में ही उठते हैं दोस्तों। तो चलिए देखते हैं कि ये जो साइक्लोन है ये इसका नाम क्या साइक्लोन ही है। तो दोस्तों अलग अलग रीजन में इसके नाम अलग अलग होते हैं। जैसे कि ये वाला रीजन जो इंडियन ओशियन वाला रीजन है, इसमें इसको साइक्लोन कहा जाता है। ये जो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वाला रीजन है, इसमें इसको विली विली कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, फिर ये जो साउथ चाइना सी है, साउथ चाइना सी के ओर इसको टाइफून कहा जाता है, टाइफून कहा जाता है। और ये जो अटलांटिक और ये जो ये ये वाला रीजन है, वेस्टर्न पैसिफिक वाला रीजन है, इसमें इसको हरिकेन कहा जाता है। तो इस तरह से क्या होता है कि ये साइक्लोन होता है और इसके नामकरण, इसका नेमिंग कैसे किया जाता है इन साइक्लोन्स का, ये जो रोटेशन जो होता है साइक्लो साइक्लिक फंक्शन में, साइक्लिक साइक्लिक फैशन में जो रोटेशन होता है एयर का, इसका नेमिंग किस तरह से किया जाता है, अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आप लोग क्या करेंगे, हमारे वीडियो पर कमेंट करेंगे। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट करेंगे। हम आप लोगों के लिए इसी तरह की जानकारी लेकर आएंगे। और आप लोगों के सामने आज जो वाला जो वीडियो था ये था यास को लेकर, और यास तूफान 26-27 मई को ईस्ट कोस्ट वाले रीजन में इफेक्ट करने वाला है। ठीक है, और ये बहुत ही विध्वंसक होने वाला है दोस्तों। और हमारा देश जो है अभी कोविड से जूझ ही रहा है और अभी ये दूसरा तूफान, ये दूसरा साइक्लोनिक तूफान आ गया। पहला क्या आया था, पहला 17 मई के आसपास ताउते आया था और ये दूसरा आ गया, दूसरा आ गया दोस्तों 26-27 मई के आसपास आ जाएगा, जो बहुत विध्वंस मचाने वाला है यास। इसका नाम किसने की, नामकरण किसने किया है, तो ओमान, ये याद रखना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, और अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करेंगे और लोगों को बताएंगे कि यहाँ पर इंफॉर्मेशनल वीडियोज आप लोगों के लिए लाया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, चलिए मिलते हैं अगले इंफॉर्मेशन।